एक पर एक वैक्ति ने महान फिलोश्वर सुक्राथ से पुझा कि सफलता का रहश्य क्या है? सुक्राथ ने उस इंसान को कहा कि वह कल सुभा नदी के पास मिले, वहीं पर उसे अपने प्रस्ट का जवाब मिलेगा. जब दुसरे दिन सुबह वव्यक्ति नदी के पास मिला तो सुकरात ने उसको नदी में उतर कर नदी की गहराई मापने के लिए कहा वव्यक्ति नदी में उतर कर आगे की तरफ जाने लगा जैसे ही पानी उस वैक्ति के नाग तक पहुँचा पीछे से सुकरात ने आकर अचानक से उसका मुँ पानी में डुबो दिया वो वैक्ति बाहर निकलने के लिए छट पटाने लगा कोशिस करने लगा लेकिन सुकरात थोड़े ज़्यादा मजबूत थे सुकरात ने उसे काफे देड़ तक पानी में डुबोई रखा कुछ समय बाद सुकरात ने उसे छोड़ दिया और उस वैक्ति ने जल्दी से अपना मुँ पानी से बाहर निकल कर जल्दी जल्दी सास लेने लगा सुकरात ने उस वैक्ति से पूछा जब तुम पानी में थे तो तुम क्या चाहते थे वैक्ती ने कहा जल्डी से बाहर निकल कर सास लेना चाहता था सुकरात ने कहा यही तुम्हारे प्रश्ण का उत्तर है जब तुम सफलता को उतनी ही तीरविच्छा से चाहोगे जितनी तीर विच्छा से तुम सास लेना चाहते थे तो तुम्हें सफलता निश्चित रूप से मिल जाए से बाला चाहते हैं झाल झाल